भारतीय रिजर्व बैंक ने वित्त वर्ष 23-24 के लिए केंद्र सरकार को दो लाख ग्यारह हजार करोड़ रुपए का लाभांश देने की घोषणा की है। अनुमान जो तैर रहे थे वो एक लाख करोड़ के थे, लेकिन ये तो राशि उसके दो गुने से भी ज़्यादा है। केंद्रीय बैंक की ओर से अब तक सर्वाधिक लाभांश का भुगतान आ, मिला है ये सरकार को। ये चालू वित्त वर्ष के बजट अनुमान की तुलना में दो गुने से भी अधिक है। अनुमान से अधिक लाभांश मिलने से सरकार का राजकोषीय घाटा कम करने में मदद मिलेगी। केंद्र सरकार ने वित्त वर्ष 24-25 में राजकोषीय घाटे को जीडीपी के 5.1 फीसद सीमित रखने का लक्ष्य रखा है। अनुमान से अधिक लाभांश की घोषणा के बाद 10 साल वाले सरकारी बॉन्ड की यील्ड 7 फीसद के नीचे आ गई। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि टैक्स का कलेक्शन भी जो सरकार ने उम्मीद की थी उससे बेहतर है, तो आपको डिविडेंड में भी पैसा मिल रहा है, टैक्स का कलेक्शन भी बेटर हो रहा है, तो राजकोषीय घाटे पर इसका असर दिखना स्वाभाविक है। सर, इसका आ, क्या असर आप और होता देख रहे हैं?
करीब करीब पिछले साल की तुलना में 140 परसेंट ज़्यादा है और एक तरीके का सरप्राइज बोनांजा है जो RBI ने लाभांश के तौर पर आ, सरकार को दिया है। इसके इसके पीछे जाना ज़रूरी और उसे समझना ज़रूरी है। हम आपको बताते रहे हैं पिछले कार्यक्रमों में कि केंद्र सरकार बाजार में लिक्विडिटी की समस्या के समाधान के लिए बॉन्ड्स का बायबैक करना चाहती है, जो बायबैक नहीं हो पा रहा है। पिछले पहले ट्रांच में भी 8000 करोड़ के बॉन्ड बिके, हालांकि अगले ट्रांच में भी फिर बॉन्ड बेचने की तैयारी हो रही है। भारत में के बैंकों के पास शॉर्ट टर्म लिक्विडिटी इस समय खासी कमज़ोर है और RBI उसे संभालने में मुश्किल महसूस कर रहा है। ऐसी परिस्थिति में सरकार के कर्ज की ज़रूरतों को कम करने की सदीक्षा के साथ RBI ने डिविडेंड को बढ़ा दिया और पिछले साल से ज़्यादा डिविडेंड दिया है, ताकि अगले महीनों में, क्योंकि RBI को महसूस हो रहा है कि बाजार में ब्याज दरें ऊंची रहेंगी और शॉर्ट टर्म लिक्विडिटी और मीडियम टर्म लिक्विडिटी बाजार में में हमेशा चुनौतीपूर्ण रहेगी, उसमें अगर वो अधिकांश अधिक लाभांश देता है तो जुलाई में आने वाले बजट में अपने फाइनेंसेस मैनेज करने में रिजर्व सरकार को मदद मिलेगी, ऐसा लगता है। लेकिन फिलहाल जो परिस्थिति दिख रही है उस हिसाब से जुलाई के आंकड़े में हमें फिस्कल डेफिसिट के आंकड़े में कोई बड़ा बदलाव होता नहीं दिखाई देगा, ऐसा लगता है, क्योंकि ये एक लाख करोड़ आने के बाद भी फिस्कल डेफिसिट का नंबर वहीं मौजूद रहेगा, वहीं बना रहेगा। हाँ, ये हो सकता है कि सरकार आने अगली तिमाही में आखिरी तिमाही तक जाकर अपने कर्ज की मांग को थोड़ा सा सीमित कर सके। एक लाख करोड़ रुपए अतिरिक्त आए हैं, लेकिन इसके अलावा बाकी रेवेन्यूज़ की परिस्थिति से ये निर्भर करेगा। लेकिन इससे कम से कम थोड़ा सा, जिसको कि हम वित्तीय भाषा में कहें, थोड़ा सा एल्बो रूम नए वित्त मंत्री को बजट मैनेज करने के लिए मिल जाएगा देखने के लिए। लेकिन अब इसकी रोशनी में जुलाई में आने वाले बजट के जो फिस्कल आंकड़े आएंगे, जो राजकोषीय आंकड़े आएंगे, वो उनको देखना खासा दिलचस्प होगा।
सर, जैसे अगर ये पैसा आएगा तो कहीं ना कहीं तो निवेश भी होगा, इसका कुछ असर आप कैपेक्स पर या जीडीपी पर देखते हैं?
कैपेक्स हमें लग रहा है कि जुलाई के के बजट में कैपेक्स में कोई बड़ा रिवीजन नहीं होगा, क्योंकि कैपेक्स के के प्लान पिछले साल की तरह ही चलेंगे। शायद सरकार इस फंड का इस्तेमाल अपनी डेट रिक्वायरमेंट को मैनेज करने में करेगी और वो दबाव अंतर्राष्ट्रीय स्तर से भी, क्योंकि आईएमएफ है, बाकी दुनिया के की एजेंसियां भी कह रही हैं कि सरकार का कर्ज का स्तर खासा ज़्यादा है, तो कोशिश सरकार की तरफ से आदर्श रूप से ही होनी चाहिए कि वो कर्ज की मांग को सीमित करे ताकि वो दबाव कम हो सके बाजार में सरकार के कर्ज का कार्यक्रम का, जिससे कि ब्याज दरों को स्थिर रखने में अगर कम नहीं हो तो उसे कम स्थिर रखने में मदद मिल सके। लेकिन इसके बाद भी जब राजकोषीय घाटे की गणित नए सिरे से जुलाई में, में लगाई जाएगी तब हमें समझ में आएगा कि अगले एक साल के लिए किस तरीके का के आवंटन किए जाते हैं। वैसे भी जुलाई में आने वाले बजट जो होते हैं उनको लागू करने के लिए केवल चार पाँच महीने का ही समय मिलता है, क्योंकि फिर जनवरी से नए बजट की तैयारी शुरू हो जाती है। तो जो कुशन अवेलेबल होगा उसका फ़ायदा अगले वित्त वर्ष में शायद मिलेगा।